हेलो एब्रिवन गुड आप्टरनून कैसे हैं आप सब लोग श्वागत हैं आप सब का मेरी यूटूब चैनल में और मैं आगई इंस्टूट से घर तो ब्लॉग की सुरुवात ओरी दिन से और अभी टाइम हो रहा है पौने एक मैंने मिनाई अपने लिए चाई चाई भी प इसके बाद मुझे बनाना है खाना लंच बात बनाना है डाल तो बनने के लिए रखी विया है हमारा लंच हो गया है और मैंने बर्तन भी दूल दिये हैं तो अब है जाडू लगाने की बारी तो जाडू की सुरुवात करते हैं बैठक रूम से हम मेरे कपड़े भी दूल गये हैं और आज मैंने अपने हजबन जी की स्रेटर उनकी कमीस और बच्चों के थे और मैंने आई थी भी तो अपने कपड़े दूले ये है आज का व्यू आज भी बहुत उच्छी दूप है अब हमारा लंच युगे रहा भी हो गया है बटतन भी थूल दे मैंने अब नीचे चलते हैं थोड़े देर आरम करते हैं हेलो एप्रिवन गुड इबनिंग अभी टाइम हो रहा है पांच बज़री है और मैं यहां पे सारी बैट सीट और जैकेट स्वेटर होगी रहा सबको पैक में रख रहे हूं मतलब विंटर सीजम खतम हो गया है गर्मिया स्टार्ट होगी है तो इतने भी कपड़ें गरम को समालनी की तयारी शुरू है तो ही के करके समालते हैं सबसे पहले बैट सीट यह चारों बैट सीट जो मुझे समालनी है तो यह दो तो है मेरे रूम की और यह दो है बच्चों के रूम की तो इन चारों को मुझे रखना है बैक ले अंदर यह चारों बैट सीट जो है उलन में गरं की बात करूं तो यह काफी सॉप्ट है और विंटर के लिए बहुत अच्छी गरम रहती है और धुल भी जल्दी आती है और सोग भी जल्दी आती है इसले मुझे यह वाधी बैट सीट अच्छी लगती है उलन वाली तो यह मैंने इन दो अपने रूम के लिए रिखिया तो बने बच्चों के लिए रिखिया और मैंने धूल दी है तो मैंने का आप समाल देती हूं क्योंकि अब इनकी ज़रूत नहीं है आपसे नेक्स्ट यह जरूत पड़ीगे जब इंटर आई गा तो मैंने ले रिखिया पे बैक इस ट इनको रखते हैं इस तरह से चारम बैट सीट को इसमें रख दिया है इसमें इन तीनों का डिजाइन ना सीम है बसके वल कलर अलगे तो इसको कर देते बांद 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 जसमें पुछ कर दो कर दो दो अब दो झाल बांद कंबल के बाद अब है जैकेट की बारी अब जैकेट भी रख लेते हैं क्योंकि दुल्वा के मैंने ला दी थी एकल तो अब इनको भी समाल देते हैं साटर भी जितनी है सारी समाल देते हैं काथ जैकेट की अब हैं साटर भी समाल देते हैं तो अब गर भी साटर भी समाल देते हैं कि यहां पर मैंने सारी शेटर और जैकेट हैं भी रखती है इस वाले बैक में मैंने रखी है जैकेट और इसमें रखी मैंने बैट सीट तो अब इन दोनों को रख देतें दिवान के अंदर एम मैंने सारी बैचेट और जैकेट इन दिवान के लिए बैक में पैक करके और अब हम मनाएंगे डिनर चलते हैं की जंग की तरह अब हमारा डिनर हो गया है और आट डिनर में मैंने बनाई थी पत्ता गोभी की सबजी और रोटी और मैंने बच्चों को दूद दे दिया है और मैंने भी अपने दूद ले लिया है आज का ब्लॉग है मेरा यहीं तक तो मिलते हैं आप से कल नेक्स ब्लॉग में अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आए तो प्लेज लाइक कीजेगा और अगर आप मेरे चैनल में नहीं है तो प्लेज सब्सक्राइब भी कर देजेगा तो मिलते हैं आप से कल नेक्स प्रवाइट